इसराइल पर इरान के हमले ने युद्ध जैसी स्थिती पैदा करती है दुनिया को डर है कि पहले से ही युद्ध जेल रहे मध्य पूर्ब में युद्ध का एक नया मुर्जार ना खुल जाए अमेरिका पूरी कोशिश में है कि ऐसी स्थिती न आए लेकिन इसराइली वार कैबनेट की बैठक ने सपस्ट कर दिया है कि इसराइल जवाबी कारवाई करेगा इसराइल की मीडिया में इरानी हमले की काफी कवरेज देखनों को मिल रही है मीडिया में ऐसी खबरे चल रही है कि भले ही अमेरिका इसके लिए मना कर रहा है पर इसराइल को इरान पर तुरंत हमला कर देना चाहिए इसराइल के बड़े अख़बार दजरसलम पोस्ट ने अपनी एक रिपोर्ट में इसराइल की सुरक्षाजंसी शिन बेट के पुरु मुख्या याकोब पेरी के हवाले से लिखा कि इसराइल को इरान पर हमला करना ही चाहिए उनके हवाले से एक बार ने लिखा है कि मैं समझता हूं कि प्रत्करिया देने के अलावा इस्राइल के पास कोई और चारा नहीं है इस्राइल को जवाब देना होगा ताकि वो मध्य पूरू में सबसे गंभीर शक्ती के रूप में अपनी सिती बनाय रखे और इरान से आगे रहे जहां तक कैसे और कब का सवाल है मैं कहूंगा कि ऐसा इस्राइल की सुधा के अनुसार होना चाहिए वो कहते हैं जवाब कैसे दिया जाए मैं उसमें नहीं जाना चाहता लेकिन मुझे नहीं लगता कि इरानी हमले के जवाब में हमें अपने सैन्जिकों की जान जोखी में डालनी चाहिए हमें तकनीक और दूसरे साधनों का उपयोग करके हमला करने की जरूरत है और इसराइल के पास ऐसा करने की शमता है इसराइली सेना के ब्रिगेडियर जनरल रहे जकाब नागेल का कहना है कि इरानी जमीन के खिलाफ एक बड़ी कारवाई की जानी चाहिए उन्होंने का कि इराइल के डिफेंस सिस्टम ने इरान के 90 प्रतिशत से अधिक हमले को नाकाम कर दिया लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि इराइल को इरान पर हमला नहीं करना चाहिए उसराइल के एक बड़े अखबार टाइमस ओफ इसराइल ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि अमेरिका भले ही मनना कर रहा है कि इसराइल इरान पर जवाबी हमला ना करें लेकिन वार कैबिनेट की बैठक में ये तै हुआ है कि इसराइल इरान पर जवाबी कारवाई करेंगा एक इसराइली अधिकारी ने बताया है कि उनके देश की तरफ से जवाबी हमला जरूर होगा जबकि प्रधानमंत्री बेंजमीन नितनियाहु के कार्याले के एक सुत्र ने बताया है कि फिलहाल कोई फैसला नहीं लिया गया है इसराइली सेना फिलहाल विकल्प तलाश रही है और ये बात तो साफ है कि इसराइल जवाब देगा समचार अजनसी रॉच्चरस का हवाला देते हुए एक रिपोर्ट में लिखा गया है कि वार कैबिनेट इरान के खिलाफ जवाबी हमला करना चाहती है लेकिन उसके मेंबर्स में हमले की टाइमिंग और उसके पैमाने को लेकर सहमती नहीं बन पा रही है इसराइल की नाशनल लियूज अरुज शेवा ने अपनी रिपोर्ट में अमेरिका के पूर्व राष्पति सुरक्षा सलाकार जॉन बोल्टन का बयान प्रकाशट किया है जिसमें वो अमेरिका की जो बाइदन पुशासन को लताड रहे हैं जौन बोल्टन का गहना है कि अमेरिका इसराइल को इरान पर हमले से रोकना शर्मनाक है CNN से इंटर्वी में बोल्टन ने कहा कि बाइडन अमेरिका के लिए एक शर्मिंदगी है जब तक इरान को जबाब नहीं मिलेगा खत्रा बना रहेगा कर दो फ़्र दया ऊजब तक रहेगा जब तक रहेगा जोल्टन को जब तक राम जब तक रहेगा जान परादिएगन का रहेगा जब तक रहेगा है